पोकरण में गुरुवार अलसुबे एसीबी ने बड़ी कारवाई करते हुए एक भू अभिलेक निरक्षक को साथ अजार की रिश्वत लेते रंगे हातों धर्दबोचा जानकारी के अनुसर परिवादी दीदू निवासी गोपाल पुत्र नगत सिंग राजपूत ने एसीबी में इतला देते हुए बताया कि बू अभिलेक निरक्षक लक्षमन सिंग पुत्र ग्यान सिंग जाती राजपूत निवासी फल्सूंट हाली निवासी पोकरन जोकी वर्तमान में बू अभिलेका निरक्षक पत पर कारीरत है गोपाल सिंग ने बताया कि बू अभिलेक निरक्षक द्वारा करसी बूमी पर रहन करने के एवज में लक्षमन सिंग द्वारा आठ हजार रुपे की रिश्वत मांग ली तता रिश्वत देने के बाद करसी बूमी रहन वे बीमा क्लेम पास किया जाएगा जिसको लेकर के परिवादी ने 14 सिटमबर 2020 को ACB कारियले पहुँच कर परिवाद पेस किया ACB ने 15 सिटमबर 2020 को टीम गठित कर सत्यापन कराने के लिए पोकरण पहुँची लेकिन लक्षमन सिंग भू अभिलेक निरक्षक पंचाईती राज चुनाओं में वे सोने के कारण नहीं मिल पाया आज गुरुवार को अलसुबे ACB उप निरक्षक अनिल कुमार पुरोईत के नेतरतों में टीम गठित कर सत्यापन करना चाहाँ जिस लेकिन भू अभिलेक निरक्षक ने 7000 अपने श्वम के पास रखकर 1000 वापस ने दिये इसी दोरान ACB न सहयुक्त कारवाई करते हुए बू अभिलेक को पोकरण में स्वम के मकान पर उसकी जेव में से 7000 रुपे बरामत कर गिरफदार कर लिया कि देमें आर्ट सब्दा सितब्बर 2020 को परिवादी गोपार सिंग है क्योंकि दुदू के रहने वाले हैं तो में बिपोर्ट आरिला में पेस की थी अब आरही है सत्याया वह 8000 रुपे मांग रहे हैं क्लेम पास करने के लिए जिस पर 9 सितंबर को सत्यापन कराए गया सत्यापन में विबाएंड कि रहने पर आने पर परिवादी के बिबार होगे कि अधियों परिवादी संपर किया उन्होंने पैसे देने का तो आज यह पैसे इन्होंने शुबूद किये तब टक्सवाद्वाद सिंग को उनके मुकान से गिपता है कितने जाइव पर छेया एक जार रुपे वापस देए दिए साधबस रुपे नादा इनके जेव से बारा मिज़ा है नुट में जाइनि तो कि जारी है